हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज मैं almox dt 250 tablet की जानकारी लेकर आई हूँ। यह अल्केम कंपनी द्वारा निर्मित है और amoxicillin इस दवा का घटक है। यह एक पेनिसिलिन एंटीबायोटिक के रूप में Almox 250 mg tablet DT जीवाणु संक्रमण का इलाज करता है। यह बैक्टीरिया में कोशिका की दीवार के संश्लेषण में हस्तक्षेप करता है और उसे बढ़ने से रोक देता है। इसका उपयोग फेफड़ों और वायुमार्ग, त्वचा, मध्य कान, साइनस और मूत्रपथ के संक्रमण के इलाज के लिए किया जाता है। यह टॉन्सिल्स, निमोनिया, ब्रोंकाइटिस और गोनोरिया जैसी स्थितियों का भी इलाज करता है। Almox 250 mg tablet DT जब एंटीबायोटिक क्लेरिथ्रोमाइसिन के साथ प्रयोग किया जाता है तो यह पेट के अल्सर का इलाज करता है। यदि किसी भी पेनिसिलिन आधारित एंटीबायोटिक से एलर्जी हो तो आपको amoxicillin का उपयोग नहीं करना चाहिए। amoxicillin गर्भ निरोधक गोलियां कम प्रभावी बना सकता है, इसलिए इलाज के दौरान गर्भावस्था को रोकने के लिए गैर हार्मोनल जन्म नियंत्रण का उपयोग करने के बारे में अपने डॉक्टर से पूछें। अगर आप स्तनपान करा रही हैं तो अपने चिकित्सक को बताएं, क्योंकि इससे बच्चे को नुकसान हो सकता है। amoxicillin आपके लिए सुरक्षित है, यह सुनिश्चित करने के लिए यदि दमा, जिगर या किडनी रोग, मोनोन्यूक्लियोसिस, एंटीबायोटिक लेने के कारण दस्त का इतिहास है तो अपने चिकित्सक को सूचित करें। अपने सभी स्वास्थ्य देखभाल को अब उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप उपयोग करते हैं और जो भी आप शुरू करते हैं या उपयोग करना बंद करते हैं। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं। आम साइड इफ़ेक्ट में पेट दर्द, मतली, उल्टी, दस्त, सिर दर्द, योनि खुजली या मुक्ति या सूजन या काली जीभ शामिल हो सकते हैं। अगर कुछ गंभीर साइड इफ़ेक्ट जैसे पीलिया, भ्रम या कमजोरी या काले रंग का मूत्र, गंभीर झुनझुनी, दर्द, मांसपेशियों की कमजोरी, नाक, मुंह, योनि या मलाशय का आसान खिसकना या असामान्य खून बह रहा है या दस्त, बुखार, ठंड या फ्लू के लक्षण, खांसी और श्वास में परेशानी, इस तरह के दुष्प्रभाव होते हैं तो आप तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श करें।
इसके उपयोग और साइड इफ़ेक्ट एक से दूसरे व्यक्ति पर भिन्न हो सकते हैं, इसलिए दवा का इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। यह अधिकतर मामलों में दी जाने वाली एलमॉक्स की खुराक है। कृपया याद रखें कि हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है, इसलिए रोग, दवाई देने के तरीके, रोगी की आयु, रोगी का चिकित्सा इतिहास और अन्य कारकों के आधार पर इसकी खुराक अलग हो सकती है। और जो पहले से हृदय रोग से पीड़ित हैं उनके लिए इस दवा के दुष्परिणाम हो सकते हैं। यदि आप कुछ ऐसा महसूस कर रहे हैं तो दवा का सेवन ना करें और डॉक्टर से सलाह लेकर ही दवा का उपयोग करें। यह दवा किडनी और लीवर को प्रभावित नहीं करती है, लेकिन फिर भी इससे जुड़ी बीमारियों वाले इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। और साथ ही यदि किसी दमा, एक्जिमा, आर्टिकेरिया पिगमेंटोसा और पित्ती, गुर्दे की बीमारी या शुगर जैसी बीमारियां हैं तो भी बिना डॉक्टर की सलाह के इस दवा का इस्तेमाल न करें। डॉक्टर की सलाह से यह दवा पूरी तरह से सुरक्षित है। तो फ्रेंड, इस तरह से almox dt 250 tablet की जानकारी यहीं पूरी होती है और आशा करती हूँ कि इसकी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। धन्यवाद।